नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल एग्जाम गुरु में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग एयरफोर्स के लिए टॉप 25 सामान्य अध्ययन और साइंस के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। प्रश्न से जुड़ी एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी मैं आपको वीडियो में बताते चलूंगा और इसके लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। सो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, रेफ्रिजरेटर में कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? इसका राइट आंसर है फ्रियॉन। दोस्तों, फ्रियॉन का रासायनिक नाम आपको याद होना चाहिए, टेट्राक्लोरो डाइफ्लोरोइथेन। देखिए दूसरा क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन किसने खोजा था? तो इलेक्ट्रॉन की खोज की गई थी जे जे थॉम्सन के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। आप लोगों को याद होना चाहिए कि प्रोटॉन का खोज किसने किया था, तो इसका नाम आप लोग याद रखिए रदरफोर्ड के द्वारा। और न्यूट्रॉन की खोज की थी जेम्स चैडविक ने। तो इन तीनों का नाम आप लोग याद रखिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, रविंद्रनाथ टैगोर ने किस देश का राष्ट्रगान लिखा है? तो देखिए रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत और बांग्लादेश दोनों देशों का राष्ट्रगान लिखा है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए और सी दोनों राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, हीटर का तार किस चीज़ के बने होते हैं? देखिए दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। जो हीटर होते हैं उसके तार बने होते हैं नाइक्रोम के। इस बात से आप लोग बिल्कुल ही कंफ्यूज मत होइएगा, कई बार छात्र कॉपर ऑप्शन में सही करके आ जाते हैं, लेकिन यह बिल्कुल गलत ऑप्शन है। जो हीटर के तार होते हैं वे बने होते हैं नाइक्रोम के। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, माजुली नदी असम के किस जिले में स्थित है? तो देखिए आप लोग नाम याद रखिए, माजुली नदी असम में पातालपुरी जिले में स्थित है। Option number A right answer है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, किसे भविष्य का धातु कहा जाता है? फ्यूचर मेटल यह कहा जाता है टाइटेनियम को। Option number A right answer है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, कौन सा तत्व स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है? इनमें से कौन सा एलिमेंट फ्री फॉर्म में पाया जाता है? तो इनका नाम आप लोग याद रखिए sulphur. Option number B right answer है। अच्छा, यहाँ पर ध्यान दीजिए, सल्फर का रासायनिक नाम यहाँ पर तो आप लोगों ने देख लिया, इसका एटॉमिक नंबर क्या होता है? तो देखिए सल्फर का एटॉमिक नंबर है सिक्सटीन। इसके अलावा आप लोगों को सोडियम, हीलियम और बेरिलियम का भी एटॉमिक नंबर याद होना चाहिए। एग्जाम में कई बार इसका एटॉमिक नंबर भी पूछ दिए जाते हैं। तो सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है ग्यारह, हीलियम का एटॉमिक नंबर है दो और बेरिलियम का एटॉमिक नंबर है चार। ये चारों फैक्ट्स आप लोग याद रखिए। नेक्स्ट है question number eight, acetic acid को क्या कहा जाता है? तो देखिए दोस्तों, एसिटिक एसिड को हम लोग जानते हैं सिरका के नाम से। Option number D right answer है। अच्छा, यहाँ पर एक और प्रश्न बनता है, एसिटिक एसिड का केमिकल नेम क्या है? तो इसका केमिकल नेम आप लोगों को बिल्कुल याद होना चाहिए। एसिटिक एसिड का केमिकल नेम है इथेनॉइक एसिड।
इसके अलावा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है कास्टिक सोडा। तो देखिए कास्टिक सोडा का फॉर्मूला होता है एन ए ओ एच और इसे हम लोग सोडियम हाइड्रोक्साइड भी बोलते हैं। वही बेकिंग सोडा को हम लोग सोडियम बाइकार्बोनेट के नाम से जानते हैं। तो ये तीनों फैक्ट्स आप लोग याद रखिए, एग्जाम में हो सकता है आपका क्वेश्चन थोड़ा रिपीट करके पूछ दिया जाए कि कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या है या फिर इसका फॉर्मूला क्या है। सो आप लोगों को इन सारे फैक्ट्स बिल्कुल क्लियर होने चाहिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, अंग्रेजी किस राज्य की शासकीय भाषा है? सो देखिए दोस्तों अंग्रेजी यह शासकीय भाषा है मेघालय की। Option number B right answer है। पचासी ईस्वी में option number D right answer है। देखिए दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अभी हाल ही में सिक्सटी फिफ्थ बी पी एस सी में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पर ध्यान दीजिए, राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इनका नाम भी आप लोग याद रखिए, इनका नाम है ए ओ ह्यूम। और कई बार एग्जाम में पूछ दिया जाता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहला अधिवेशन कब हुआ था? तो आप लोग याद रखिए इसका पहला अधिवेशन बम्बई में किया गया था और इसकी अध्यक्षता कर रहे थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? इसके संस्थापक थे Makkhali Gosal. Option number D right answer है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सीन नदी किस नहर से होकर गुजरती है? सो देखिए दोस्तों आप लोग नाम याद रखिए, सीन नदी यह गुजरती है पेरिस से। Option number B right answer है। यहाँ पर ध्यान दीजिए पेरिस किसकी कैपिटल है? तो देखिए दोस्तों पेरिस फ्रांस का कैपिटल है और यह यूरोप में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भारत में बिहार की जनसंख्या क्या है? तो देखिए दोस्तों अगर भारत में बिहार की जनसंख्या की तुलना की जाए तो यह तीसरे नंबर पर आता है। Option number C right answer है। इसके अलावा पहले नंबर पर कौन सा स्टेट है? तो देखिए जनसंख्या के आधार पर पहले नंबर पर उत्तर प्रदेश है, दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र है और तीसरे नंबर पर बिहार आता है। जबकि अगर हम लोग क्षेत्रफल की दृष्टि से देखें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में जो सबसे बड़ा राज्य है वो आपका है राजस्थान। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ग्रेटर हिमालय का दूसरा नाम क्या है? ग्रेटर हिमालय को हम लोग हिमाद्री के नाम से भी जानते हैं। Option number C right answer है। इसके अलावा शिवालिक का एक और नाम है, इसे हम लोग आउटर हिमालय के नाम से भी जानते हैं। कई बार आपके एग्जाम में पूछ दिया जाता है कि आउटर हिमालय कौन है या आउटर हिमालय हम लोग किसे बोलते हैं, तो नाम आप लोग याद रखिए शिवालिक को, और हिमाद्री को ग्रेटर हिमालय के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भारतीय संविधान के लिए प्रथम संशोधन कब किया गया था? देखिए फ्रेंड्स भारतीय संविधान में जो सबसे पहला संशोधन हुआ था वो था 1951 में। Option number B right answer है। यहाँ पर आपको बता दूं दोस्तों कि इस संशोधन के तहत हमारे संविधान में आर्टिकल 31 ए और 31 बी दोनों को जोड़ा गया था। यहाँ पर इस संशोधन से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मैं आपको बता दूं। इसका मुख्य उद्देश्य था कि उस समय में ज़मीन से संबंधित जितनी भी चुनौतियाँ आ रही थी उससे बचने के लिए नौवीं अनुसूची को हमारे संविधान में जोड़ा गया था।
फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लग रहा हो तो एक बार इस वीडियो को पाउच करके लाइक करना ना भूलें और हमें कमेंट करके बताएं कि मैं जीके का नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर बनाऊं। नेक्स्ट है देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पंचायती राज कैसा विषय है? तो पंचायती राज यह एक राज्य सूची का विषय है। सी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, कौन सी वित्तीय संस्था विश्व बैंक समूह से संबंधित नहीं है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर option number A I M F, यहाँ पर ऑप्शन में थोड़ी सी मिसप्रिंटिंग हो गई है, एफ की जगह पर जी आ गया है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए में करेक्ट है I M F, international monetary fund. यह एक वित्तीय संस्था है जो विश्व बैंक से संबंधित नहीं है, यानी कि यह वर्ल्ड बैंक के समूह में नहीं आती है। यहाँ पर ध्यान दीजिए दोस्तों, आईएमएफ की बात हो रही है तो आप लोगों को याद होना चाहिए कि इसकी स्थापना सन 1945 में की गई थी और वर्तमान में इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है। नेक्स्ट है ऑप्शन नंबर बी में आईबीआरडी, तो इसका फुल फॉर्म आपको याद होना चाहिए international bank for reconstruction and development. वही सी ऑप्शन में एडीबी है, इसका फुल फॉर्म है Asian development bank. D option है आईडीए, आईडीए का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन। तो इन चारों का फुल फॉर्म आप लोग याद रखिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन, जीवन बीमा निगम कैसा उदाहरण है? तो देखिए राइट आंसर है निवेश बैंक। जीवन बीमा निगम एक निवेश बैंक है और इसकी स्थापना सन उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, जीएसटी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? सबसे पहले जीएसटी लागू किया गया था असम में। Option number B right answer है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर पूछा जाए कि जीएसटी भारत में कब लागू किया गया था तो यह पूर्ण रूप से प्रभावी हुआ था एक जुलाई 2017 से। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मानव खोपड़ी में कितनी हड्डियां होती है? तो देखिए मानव शरीर में जो खोपड़ी होती है उसमें टोटल 22 हड्डियां पाई जाती है। Option number D right answer है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, अठारह कैरेट सोने में शुद्ध स्वर्ण की प्रतिशतता कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर है सी ऑप्शन 75% का। यहाँ पर देखिए दोस्तों, इसे कैसे कैलकुलेट किया जाता है। टोटल जो शुद्ध सोना होता है वो 24 कैरेट का होता है, यानी कि 24 कैरेट का वैल्यू यहाँ पर 100% होगा। तो क्वेश्चन में पूछा गया क्या कि 18 कैरेट का वैल्यू क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए अगर हम लोग यूनिटरी मेथड से सॉल्व करें तो एक कैरेट का वैल्यू यहाँ पर 100 बाई चौबीस प्रतिशत हो जाएगा। अब इसमें देखिए 18 कैरेट का पूछा गया है ना, तो इसमें आप लोग यहाँ पर 18 से गुना कर दीजिए और जब आप इसे सॉल्व करेंगे, इसे काटेंगे तो इसका वैल्यू निकल कर आएगा 75%। इस तरह से आप लोग जितने भी कैरेट का पूछा जाए उसका वैल्यू निकाल सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22, किसमें साइट्रिक एसिड की मात्रा ज़्यादा होती है? तो साइट्रिक एसिड भरपूर मात्रा में पाया जाता है नींबू में, यानी कि यह खट्टे फलों में सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब लागू हुआ था? राइट टू एजुकेशन यह लागू किया गया था 2009 में। Option number B right answer है। एग्जैक्ट डेट आप लोग याद रखिए, जो शिक्षा का अधिकार लागू किया गया था वो 4 अगस्त 2009 को लागू किया गया था और इसका वर्णन हमारे संविधान में आर्टिकल 21 ए में किया गया है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, आप लोग ध्यान दीजिए, 4 अगस्त 2009 को यह अधिनियम लागू किया गया था और 13 अप्रैल 2010 से यह पूरे देश में प्रभावी रूप से लागू हो गया था। यहाँ पर बता दूं कि इस अधिनियम का मुख्य उद्देश्य था बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 24, प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? रेसिस्टेंट का एसआई यूनिट यह होता है ohm. Option number D right answer है। अच्छा, यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर ए में क्या है, कैंडेला है ना, तो इसका भी आप लोगों को याद होना चाहिए कि यह किसका एसआई यूनिट है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी का। ऑप्शन नंबर बी में है हेनरी, तो इसके बारे में आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि इंडक्टेंस का एसआई यूनिट है यह हेनरी। और सी ऑप्शन में है वोल्ट, जो कि पोटेंशियल डिफरेंस का एसआई यूनिट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 25, NaOH का रासायनिक सूत्र कौन सा है? सो देखिए फ्रेंड्स, NaOH यह रासायनिक सूत्र है कास्टिक सोडा, इसे हम लोग सोडियम हाइड्रोक्साइड के नाम से भी जानते हैं। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही। एक लास्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट सेक्शन में देना है। क्वेश्चन क्या है, मीथेन में किस प्रकार का बंध है? जो मीथेन होते हैं सी एच फोर, इसमें किस तरह का बॉन्ड है आप लोगों को बताना है। ऑप्शन में है एकल बॉन्ड यानी कि single bond, double bond, triple bond या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग हमें कमेंट करके बताइए। और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए।